आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इम्प्रूवमेंट, Compartment, Scrutiny और आरटीआई के बारे में। चार चीज़ें इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो बताइए कैसा रहेगा ये वीडियो? अच्छा रहेगा ना? आप सभी लोगों को जानकारी चाहिए ना, क्या है इम्प्रूवमेंट, क्या है कंपार्टमेंट, क्या है Scrutiny और आरटीआई क्या होता है। तो ये आपको तब ज़रूरत होती है जब आप Board Exam में होते हैं, है ना, या फिर उसके बाद आप किसी अदर एग्ज़ाम में होते हैं, है ना, like B Ed, D El Ed, है ना, B S C, D pharm, M pharm, sorry B pharm, M D M L T, ऐसे जा कर के आपको भी ज़रूरत पड़ती है। तो Board Exam में सबसे पहले क्या होता है, आप Board Exam दिए हैं, क्वेश्चन आता है आपका एक पेपर छूट गया है, आप एक सब्जेक्ट में फेल हैं, आपकी गलती से दो सब्जेक्ट में फेल हैं, आप दो पेपर नहीं दे पाए, तो अब क्या होगा आपका? अब आप परेशान हो गए बहुत ही ज़्यादा कि भाई बाबा ये बहुत परेशान है, अब तो जो है ढेर सारी बेइज्जती भी हो गई, फेल भी हो गए, हमारा साल भी बर्बाद हो जाएगा। तो don't worry, इस वीडियो में हम सारी टॉपिक आपके डिस्कस करेंगे, जो है कवर करेंगे, जितने भी टॉपिक हैं आपके सब पर प्रकाश डालेंगे, <laughs> ठीक है, लाइट लेके नहीं, ऐसे समझा के, ठीक है। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कंपार्टमेंट, है ना, जिसे हम बोलते हैं ना बैक लग जाना, बैक लगना, जैसे कंपार्टमेंट। कंपार्टमेंट के अंदर क्या होता है, यदि किसी भी वजह से, क्या है, किसी भी वजह से आप पेपर नहीं दे पाए हैं, है ना, या फिर आप पेपर के एक सब्जेक्ट में आप फेल हैं, है ना, किसी सब्जेक्ट में आप फेल हैं, या फिर आप पेपर नहीं दिया है, क्या किए हैं आपने, पेपर दिया ही नहीं है आपको। जो है एक अभी हाल ही फिलहाल कमेंट आया था, तो बोला भैया मेरी बहन जो है लड़की थी, वो बोली मेरी बहन का कला का पेपर था, तो उसे लगा पेपर जो है सेकंड मीटिंग है, लेकिन वो पेपर था फर्स्ट मीटिंग। कहा भैया जब वो सेकंड मीटिंग पेपर देने गई तो पता चला पेपर उसका छूट गया था। बोले भैया अब क्या करें, अब तो परेशान है, अब क्या करेगी वो, अब सबके पेपर हो जाने दो, Board Exam जब खत्म होगा हो जाने दो, फिर जब खत्म होगा तो आप अपने कॉलेज जाना, कहाँ जाना, कॉलेज, और कॉलेज में जो प्रिंसिपल है उन प्रिंसिपल से जाकर के पूछना कि सर कंपार्टमेंट का फॉर्म भरना है हमें, क्या करना है, कंपार्टमेंट का फॉर्म भरना है। तो बताएंगे कि हाँ इस डेट को फॉर्म आता है, इतना फीस है, जमा कर दो और फॉर्म भर दो, फिर आपका री एग्जाम होगा, फिर से एग्जाम होगा, फिर उसमें दीजिए, जो है आगे बढ़िए, है ना। तो ये होता है कंपार्टमेंट, ठीक है। इसमें क्या होता है 10th और 12th के लिए कंपार्टमेंट में अभी तक कुछ महीने पहले तक ये रूल था कि यदि आप 10th में हैं, है ना, तो आपको मेन सब्जेक्ट यानी कि हिंदी में पास होना अनिवार्य है। क्या है, हिंदी में, जिसको मेन सब्जेक्ट बोला जाता है, है ना, हिंदी में पास होना आपके लिए अनिवार्य है, ठीक है। यदि आप फेल थे, एब्सेंट थे, तो हिंदी को छोड़ करके यदि आप किसी भी विषय में फेल हैं तब आप इस कंपार्टमेंट का फॉर्म भर दीजिए 10th के लिए, है ना, किसी भी विषय में फेल हैं।
कंपार्टमेंट का मतलब ही यही होता है कि आप किसी विषय में आप फेल हो गए हैं, बैक लग गया है। और किसी किसी की मार्कशीट में तो ऐसा है कि वो ही जैसे है कि फिजिक्स में फेल है, है ना, बाकी उसके मार्कशीट में दिखा रहा है पास, है ना, 76%, लेकिन फिजिक्स में वो फेल है, है ना। कोई बहुत ढेर सारे कमेंट ऐसे भी आए हैं कि भैया हम फिजिक्स में फेल दिखा रहे हैं, फेल हैं, लेकिन हमारा मार्कशीट पास है। तो आप फिजिक्स में हमेशा फेल ही रहोगे, इसलिए अभी समय है। तो देखो जैसे सीबीएसई, अगर आप, आप बोर्ड से सीबीएसई से, सीबीएसई वालों के लिए ये है कि आप कंपार्टमेंट 2 साल तक दे सकते हैं। सपोज that आपने 2020 में इंटरमीडिएट की परीक्षा पास की है, तो आप 2021 में और जो 2020 में दे सकते हैं, 21 और 22 में दे, मतलब 21 और 22 में दे सकते हैं, है ना, 22 तक दे सकते हैं board exam, जो है कंपार्टमेंट वाला फॉर्म। तो यहाँ पे क्या था कि फिजिक्स में फेल, तो आपको फिजिक्स का फिर से री एग्जाम देना है और वो कंपार्टमेंट के थ्रू होगा। कैसे होगा? कंपार्टमेंट के थ्रू। 12th में क्या है, तो 12th में भी ऐसे ही है। मतलब कंपार्टमेंट क्या होता है बेसिकली, जब आप पेपर देते हैं तो आपका एक या दो सब्जेक्ट में जैसे बाय दफे फेल हो गए, जल्दी फेल होते नहीं हैं, पास किया जाता है आपको, है ना। भले ही आपके जो है 40% बनाए जाए, भले ही आपके 55% बनाए जाए, लेकिन आपको घसीट घसीट के पास किया जाता है। अब कॉपी में एकदम से खुराफात लिख के आए हो, एकदम से कुछ लिखे ही नहीं हो, तो एग्जामिनर क्या कैसे नंबर दे देगा, हैं? एग्जामिनर के घर थोड़ी ना है, कुछ लिखा होगा तभी तो नंबर देगा, तभी तो तुम्हें पास करेगा। एक दो सब्जेक्ट में पास फेल जो सॉरी फेल होते हैं तो कंपार्टमेंट भरते हैं। सेकंड चीज आती है इंप्रूवमेंट, है ना, क्या है इंप्रूवमेंट। सपोज that आपने बायोलॉजी का पेपर दिया, है ना, बायोलॉजी में आपकी जैसे सत्तर का पूर्णांक था, आपके आए चालीस नंबर, है ना, और आपने बोला कि यार चालीस नंबर तो नहीं आने चाहिए, बायोलॉजी तो मैं भैया से पढ़ा था Bioaman से, और जो है मुझे सत्तर का पूर्णांक था तो साठ तो आने ही चाहिए, नहीं तो पैंसठ आने चाहिए, साठ पैंसठ के बीच में नंबर होने चाहिए, इतना मैं लिख के आया हूँ। अब किसी भी वजह से आपके नंबर कटे हैं, समझना, इतना मैं लिख के आया हूँ साठ और पैंसठ, समझिए पैंसठ मार्क्स का आपने करके आए हैं, मिलाए हैं, है ना, और रियल में आपके नंबर चालीस दिख रहे हैं, तो आप इंप्रूवमेंट का फॉर्म भरिए। सॉरी इंप्रूवमेंट अभी नहीं भरना है, आपको कंफर्म नहीं था मेरे पैंसठ नंबर हैं, है ना, आपके चालीस ही नंबर आए हैं, आपको लगता है यार जो है Bioaman Bhaiya से अब, अब बायोलॉजी पढ़ूंगा, अब एक साल फिर एग्जाम दे दूंगा, फिर से एग्जाम दे दूंगा, अब दो तीन महीने में कंप्लीट कर लो बायोलॉजी, फिर से इंप्रूवमेंट का फॉर्म भर दो, इस नंबर से तुम्हारे बढ़ जाएंगे तो ठीक है, और अगर नहीं बढ़े तो चालीस का चालीस ही रहेंगे, घटने वाले नहीं हैं, ठीक है। अब क्या होता है, अब अगर तुमको मिले हैं चालीस नंबर, लेकिन तुमने उस बायोलॉजी के पेपर में पैंसठ नंबर का करके आए हो, है ना, तुमको हंड्रेड परसेंट गारंटी है यार मैं करके आया हूं इतना, मेरे को चालीस दे दिया, गलती हुई है कहीं से, तब आप भरोगे Scrutiny का फॉर्म। क्या बोलगा, Scrutiny और आरटीआई का फॉर्म। Scrutiny का फॉर्म ऑनलाइन आता है, इसकी कुछ फीस होती है। Scrutiny में क्या किया जाता है, कॉपी को रीचेक किया जाता है। क्या किया जाता है, कॉपी को रीचेक। और आपके ये मत समझना कि आपके नंबर कम हो जाएंगे, ठीक है, तो याद रखना आपके नंबर किसी भी कंडीशन में कम नहीं होंगे, ठीक है, याद रखना। तो Scrutiny में क्या होता है, आप जो मार्कशीट देखें चालीस नंबर, आपको पता चला पैंसठ नंबर का मैंने करके आया, भैया ये तो कहीं ना कहीं कोई गलती हुई है, कुछ जो है सिली मिस्टेक हुई है, तो अब मेरे को कुछ ना कुछ तो करना है। तो आपने Scrutiny का फॉर्म डाला, आपकी कॉपी निकली, फिर आपने चेक किया, देखा तो उसमें कमी निकली, नंबर सही से काउंट नहीं थे या फिर काउंट तो चढ़े नहीं थे। ऐसी गलतियां होती हैं, हो जाती हैं कभी-कभी। तब आपने उसको जो है एप्लीकेशन दिया, भरा, आपके नंबर बढ़ गए। फिर जो मार्कशीट आपके पास है वो मार्कशीट स्कूल में जमा हो जाएगी और दूसरी मार्कशीट आपको मिल जाएगी, ठीक है, ऐसे होता है। तो इस तरह करके, जैसे देखो मैंने Scrutiny नहीं करवाया था, मैं जब 12th में पढ़ रहा था तो एग्जैक्ट नंबर तो मुझे अब नहीं याद है <laughs> है ना, सच में भाई नहीं याद है, मेरे हिंदी में बहुत कम नंबर आए थे, है ना, चालीस चालीस वालीस, चालीस बया, चालीस से पैंतालीस नंबर आए थे मेरे हिंदी में, है ना, शायद पैंतीस तो नहीं थे, नहीं एग्जैक्ट मुझे नहीं याद है। तो चालीस नंबर थे मेरे। मैं देखा, मैं कहा यार हिंदी में चालीस, अब भाई मैं इतना खूबसूरत लिखता था, कॉपी को सजा सजा के लिखता था, उस सपने में मेरे कॉपी आती डेली कि यार इतनी बेहतरीन कॉपी, इतने पेन, दो तीन कलर के पेन लिया रहता था, बढ़िया डिजाइन डाल डाल के लिखता था, तेज भी लिखता था, ऐसा नहीं डिजाइन करने में धीरा लिख दूँ, बहुत तेज लिखता था, स्पीड भी थी। मैं कहा यार इतने का नंबर तो आ नहीं सकते। फिर अपने आसपास के दो चार महान लोगों से जो है कनेक्ट किया, पूछा उछा, तो अब वही लोग थे जिनको कुछ नहीं आता है, है ना, बस जो है बकैती मारना आती है, उल्टे सीधे बोल, मतलब बोलना आता है उन्हें, बस काम करना कुछ नहीं आता, बोलना। तो जब उन लोगों से मैं मिला, बात किया कि भैया जो है देखिए हिंदी में कम नंबर थे, पहले तो लोगों ने मजाक उड़ाया कि अबे तेरे को जानते थे, तू इसी तरह हवा में उड़ता है ना। तो मेरे पता है कितने परसेंट बने थे इंटर में, नहीं बताऊंगा, बता ही देता हूँ क्या कर लोगे। सिक्सटी नाइन परसेंट आए थे मेरे, सिक्सटी नाइन परसेंट टोटल। तो मैं बोला यार कि देखिए हिंदी में मेरे कम नंबर हैं, तो अब क्या किया जाए। तो बोले अभी हिंदी में कम नंबर आते हैं इसी तरह तू जो है सही से लिखा ना होगा, जो है चालीस पैंतालीस नंबर बहुत है इतने तेरे, क्या करेगा, इतने ही आते होंगे, नंबर कट गए होंगे, काट दिए जाते हैं, नंबर गलत लिखा होगा, अगर कोई भी गलती होगी हिंदी में, हिंदी में बहुत नंबर कटते, उल्टा सीधा सब बता रहे थे मेरे को।
गलती मेरी थी कि मैं ऐसे महान लोगों से पूछ ही रहा था, उनसे पूछना ही नहीं चाहिए था। और सब लोग बिल्कुल ठहाके मार मार के हंस भी रहे थे, मज़े भी ले रहे थे मेरी। अब मेरे को क्या करना है यार, मैं तो मस्त था, मेरे को पता था भाई मैं तो लिख के आया हूँ, मैंने काम किया है, मैं लिख के आया हूँ, मेरे को पता है ये चीज़ें, क्योंकि इंटर का पेपर मैंने मन से दिया था, है ना, पढ़ के, मेहनत करके। तो फिर मैं उनकी बातों को इग्नोर किया। फिर एक कॉलेज था, उस कॉलेज के प्रिंसिपल से मैंने मिला। मैं जा करके जब कॉलेज की छुट्टी हो रही थी उसी समय मिला, क्योंकि पता चला कि उनके बच्चे का भी एक सब्जेक्ट में नंबर कम है, तो वो कुछ Board Exam से कुछ कनेक्ट करने वाले हैं, सॉरी बोर्ड से कुछ कनेक्ट करेंगे, कुछ एप्लीकेशन वगैरह लिखेंगे। तो मैं शाम को पहुंचा, बताया सर ऐसी सी बात है। वो पढ़े लिखे समझदार व्यक्ति थे, तो उन्होंने मेरे को एक प्रोफार्म जो है प्रोफार्मा दिया, जो है एप्लीकेशन दिया, बोला देखो इस एप्लीकेशन को ऐसे भरो, इसमें अपना नाम लिख देना, सब्जेक्ट लिख देना, रोल नंबर लिख देना। मैंने बोला ओके सर। मैंने वहीं बैठे बैठे फॉर्म भर लिया। फिर उन्होंने बोला मेरे को इसमें एक चीज़ और लिखो, कि एक प्रतिलिपि, प्रतिलिपि लिखो, फिर लिखो उत्तर प्रदेश सरकार, है ना, एक प्रति इसकी उत्तर प्रदेश सरकार को भी भेजी गई है, है ना, दो प्रतियां हमने की उसकी। फिर उसको बोले इसको जो है स्पीड पोस्ट करो जो है बोर्ड ऑफिस, तो मैंने उसको स्पीड पोस्ट कर दिया बोर्ड ऑफिस में। तो हमें लगा सब, फिर सब लोग इस करने के बाद मैं गाँव गया तो सब लोग फिर मस्त थे अपने में कि भाई तेरे नंबर कम ही है ये वो, मतलब चलता रहा दो तीन महीने तक खूब चला, है ना, खूब बेइज्जती हुई। फिर अचानक से एक दिन मेरे घर में पोस्टमैन आता है, और उस दिन मैं घर से बाहर रहता हूँ। पोस्टमैन आता है, दे के जाता है कि एक कागज़ आया है। फिर मम्मा फ़ोन करती हैं कि जो है कागज़ आया है, Board Exam से कोई जो है वो आया है। मैं बिल्कुल खुश हो जाता हूँ, मैं बोला लगता है नई मार्कशीट आ गई मेरी। तुरंत मैं गया, घर पहुंचा, शाम को पहुंचा, देखा तो उसमें लिखा था, उसमें लिखा था कि आपको इस डेट को बोर्ड ऑफिस बुलाया गया है आपकी कॉपी को देखने के लिए। मैंने बोला ठीक है। मैंने क्या कराया था, राइट टू information, है ना, आरटीआई मैंने कराया था, आरटीआई। फिर मैं पहुंचा Board Exam, तो प्रयागराज में मेरा एक दोस्त रहता था उस समय, नीट की तैयारी कर रहा था, तो उसी को, उसी के साथ गया, वहीं मैं रुका, उसके साथ स्टे किया वहीं उसके रूम पे। फिर हम लोग सुबह पहुँचे, अपनी कॉपी देखे, कॉपी देखें तो क्या था, नंबर काउंटिंग में मिस्टेक थी। नंबर बाहर जैसे पैंतालीस बटे सत्तर लिखे थे, पैंतालीस बटे सत्तर, जब मेरी कॉपी निकली मैं देखा बिल्कुल चमकती हुई कॉपी, पैसे खोला, फिर नंबर काउंट करना शुरू किया। सबसे पहले दो दो चार दो छः सात आठ दस बारह चौदह अठारह बीस बाईस अड़तीस, फिर देखा बयालीस तैंतालीस पैंतालीस छियालीस बयालीस, वो सॉरी पचपन छप्पन सत्तावन साठ इकसठ बासठ, हैं नंबर बढ़ते जा रहे थे। मैं इसे बंद किया, दिया, मैं कहा सर इसमें नंबर गलत है। फिर उनके सामने हमने नंबर काउंट किए और वहाँ से मेरे परसेंटेज 69 से बढ़ करके पहुँच गए 75% इंटरमीडिएट में।
सेवेंटी फाइव परसेंट मेरे मार्क्स पहुँच आए, है ना। फिर देखो क्या हुआ, सबसे बहुत अच्छी बात बताता हूँ, आप लोग नंबर को लेकर के बहुत ज़्यादा हताश और उदास हो जाते हो। मात्र दो तीन महीने मेरे को लोग टॉर्चर किए, परेशान किए, लेकिन उसके बाद जब मेरे नंबर बढ़ गए ना सेवेंटी फाइव परसेंट, तब तक किसी ने मेरी तरफ मुंह उठा के देखा तक नहीं कि भाई तेरे सेवेंटी फाइव परसेंट है। उस समय मेरे कॉलेज में जिसके seventy three, seventy two, seventy three percent आए, सेवेंटी वन परसेंट आए थे, उसको जो है, जो है बुला करके जो है उसका वो लिया गया, उससे पूछा गया और उसको प्राइज़ वगैरह कुछ दिया गया उस समय। और जब मेरे सेवेंटी फाइव परसेंट मार्क्स आ गए ना, मेरी किस्मत खराब थी इतनी, मेरा लक इतना खराब था, कॉलेज वालों ने मुझे बुलाया तक नहीं। अब मेरी मार्कशीट लटका के रखे थे वो लोग। वो लोग क्या बोर्ड ऑफिस में पड़ी थी, वो लोग लेने गए नहीं, वो वहाँ से आई नहीं। फिर मेरे को फिर एक बार जाना पड़ा बोर्ड ऑफिस कि सर मेरी मार्कशीट वगैरह का कुछ इशू है, मुझे दे दीजिए। फिर वो लोग बोले ठीक है हम कॉलेज भेजेंगे, है ना। ऐसा चलता रहा। तो क्या होता है देखो, एक चीज़, एक चीज़ याद रखना, नंबर जो होते हैं ना, मार्क्स कुछ ही दिनों तक लोगों को याद रहते हैं। तो इसलिए मार्क्स कम है, यदि तुम्हारे पचास परसेंट, साठ परसेंट, सत्तर परसेंट आए ना, तो ज़्यादा परेशान और हताश, ज़्यादा तनाव लेने की बात है ही नहीं है, क्योंकि दो तीन महीने बाद भूल जाएंगे, सब भूल जाएंगे सब। तो दो तीन महीने वो तुम्हारी मजा ले रहे हैं, तुम पूरी उनकी ज़िंदगी भर मजे लेना। अब अपने ऊपर काम करने की ज़रूरत है। याद रखना, जो, जो व्यक्ति आज के समय में अपने ऊपर काम करेगा, ना कि दूसरों के ऊपर, जो अपने ऊपर काम करेगा, अपने आप को बदलेगा, वही आगे जाएगा, बाकी सब पीछे रह जाएंगे। ये याद रखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा। कोई भी डाउट है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे ज़रूर पूछिएगा। Wish you all the best, thank you.